नमस्कार, मैं Rajmani Pal, शिक्षा विद्या शाखा, उत्तर प्रदेश राजश्री टंडन मुक्त विश्वविद्यालय, प्रयागराज से। आज हम विशिष्ट बीएड के B Ed S C zero four introduction to neuro developmental disability के Block वन Unit two के एरिया को कवर करेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि Learning Disability के लिए जिसमें बालक के पढ़ने की, लिखने की, गणितीय कौशल इत्यादि में समस्या दिखाई पड़ती है। अर्थात ऐसे बालकों में पढ़ने से संबंधित, लिखने से संबंधित और समझ की समस्या दिखाई देती है। इसके प्रकार के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था कि अधिगम अक्षमता मुख्य रूप से तीन प्रकार का होता है, डिसलेक्सिया, डिसग्राफिया, डिस्कैलकुलिया। जिसमें पहला है डिसलेक्सिया, जिसमें मुख्य रूप से बालक के पढ़ने की स्थिति प्रभावित होती है। दूसरा होता है डिसग्राफिया, जिसमें बालक के लिखने की स्थिति प्रभावित होती है। और तीसरी होती है डिस्कैलकुलिया, जिसमें गणितीय कौशल प्रभावित होता है। इसमें हमने और आगे इसके लक्षण वगैरह के बारे में देखा था कि अधिगम अक्षमता के मुख्य रूप से जो लक्षण होते हैं, इसमें बालक के लिखने की स्थिति, पढ़ने की स्थिति, गणितीय कौशल इत्यादि प्रभावित होता है। इनमें समझ का अभाव होता है। इनमें जो है किसी आकृति को सही से जो है उसकी आकलन करने की स्थिति प्रभावित होती है। उनका विजुअल परसेप्शन थोड़ा सा प्रभावित हो सकता है, या इनको जो बातें कही जाएं उसका सही से जजमेंट करना, क्या कहा जा रहा है इसका आकलन करने में उन बालकों को दिक्कत होती है। और अक्षरों का ज्ञान उल्टा, मतलब आगे का इधर, इधर का उधर, जैसे हम लोग पी और क्यू में डिफरेंट करना, स्पेलिंग मिसिंग करना, कैलकुलेशन को बहुत सही से ना कर पाना इत्यादि को जो है, चूँकि वो सही से उसको जज ही नहीं कर पाते कि कहा मतलब वस्तु लिखी क्या है या एक इस वर्ड का क्या तात्पर्य है, सही से आकलन ना कर पाना, स्पेलिंग को सही से ना पढ़ पाना इत्यादि के कारण सही से उसका जज ना करते हुए इस एरिए में अक्षम होते हैं। ज़रूरी नहीं कि इनमें सारी अक्षमताएं हों, इनमें एक से एक भी समस्या हो सकती है, एक से अधिक भी हो सकती है, लेकिन इनमें ये बालक मुख्य रूप से ऐसे नहीं कह सकते कि चूँकि ये बहुत पीछे ही होते हैं, एक एरिया में पीछे होने के बावजूद किसी एरिया में बहुत स्ट्रांग हो सकते हैं।
और ऐसे बहुत से उदाहरण हैं जिसमें हमने देखा था कि आइंस्टीन, अल्बर्ट, तम ऐसे जैसे तमाम शख्सियतें जो हैं अधिगम अक्षमता से ग्रसित होने के बावजूद भी आप लोगों ने काफ़ी अच्छे काम किए हैं या या उपलब्धियां हासिल की हैं। उसी के तहत आज हम अपने उसी की श्रृंखला में Unit नंबर 2 के अधिगम अक्षमता के आकलन एरिया और उसके उपकरण के बारे में सविस्तार चर्चा करेंगे, जिसमें हम जानेंगे कि आकलन का कौन-कौन सा एरिया है जिसमें हम आकलन करते हुए या जिस क्षेत्र को कवर करते हुए हम जान सकते हैं कि बालक में किस प्रकार की समस्या है। तो जिसमें हम अगर देखें कि आकलन होता क्या है इसको समझने के लिए, तो कह सकते हैं कि आकलन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा विभिन्न विधियों का प्रयोग करके अधिगम बालकों के वर्तमान स्तर की शक्तियों एवं कमियों का पता लगाया जा सकता है। अर्थात आकलन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम बालक के उन तथ्यों के बारे में जानकारी हासिल करते हैं जो बालक का स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, जो एरिया जो है बालक का बहुत मजबूत होता है या इस एरिया में बालक बहुत परफेक्ट होते हैं, उस एरिया में करने में बहुत सक्षमता दिखाई देती है। और इसी के द्वारा हम उन तथ्यों के बारे में या उस बालक के उस एरिया के बारे में भी जानते हैं जो उसमें कमियां होती हैं, जिसके कारण से उसकी अच्छाइयाँ दब के रह जाती हैं। क्योंकि इसके द्वारा हम उनके कौन से एरिए में कमजोरी आ रही है या कौन से वर्क को नहीं परफॉर्म नहीं कर पा रहा है, इसका आकलन हम कर लेते हैं। और अगर इस आकलन को हम और थोड़ा विस्तार देखें तो कुछ ऑर्गेनाइजेशनों के द्वारा भी जो है ऑथराइज ऑर्गेनाइजेशनों के द्वारा इनकी डिफिनीशंस कही गई हैं, जैसे इंटरनेशनल बैकेलरेट ऑर्गेनाइजेशन यूएसए 2007 में आकलन को निम्न प्रकार से परिभाषित किया था। जैसे उन्होंने कहा है कि assessment involves the gathering and analysing information about students performance and is designed to inform practice. It identify what student know, understand, can do and feel at different stages in learning process. Students and teachers should be actively engaged in assessing the students' progress as part of development of their wider critical thinking and self-assessment. जैसा कि इस डिफिनीशन से क्लियर होता है, स्पष्ट होता है कि, कि असेसमेंट एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हम सूचनाओं का संकलन करते हैं, बालक के परफॉर्म से संबंधित, बालक जो भी एक्टिविटी कर रहा है उससे संबंधित उन तमाम सूचनाओं को एकत्रित करते हैं जो उसके एक्टिविटी से, कार्य से संबंधित होता है, और उन प्राप्त सूचनाओं का विश्लेषणात्मक अध्ययन करते हैं, एनालाइज करते हैं कि बालक की स्थिति क्या है, वो किस एरिया में परफेक्ट है, क्या कर पा रहा है, क्या नहीं कर पा रहा है इत्यादि के बारे में, उसकी स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है, उसके वीक पॉइंट क्या हैं, किस एरिया में अच्छा परफॉर्म कर रहा है, किस एरिया में पुअर परफॉर्मेंस कर रहा है इत्यादि जानने का प्रयास करते हैं और उसके आधार पे एक निष्कर्ष निकालते हैं कि बालक क्या कर पाता है, क्या नहीं कर पाता है। इस डिफिनीशन के आधार पे हम ये कह सकते हैं कि इसमें हम यह जानने का भी प्रयास करते हैं कि बालक क्या जानता है, उसकी समझ कैसी है, क्या कर पाता है and feel at different stages, और किसी वस्तु के बारे में उसकी थिंकिंग कैसी है, क्या महसूस करता है जब भी वो सीखता है तो इन चीज़ों का के बारे में उसकी स्थिति क्या है। और इस लर्निंग प्रोसेस में स्टूडेंट और टीचर, शिक्षक और अध्यापक दोनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है आकलन, क्योंकि स्टूडेंट जब तक एक टीचर को बालक के बारे में सही सही जानकारी नहीं होगी तब तक उसके बारे में सही से डेवलपमेंट करना या उसका विकास करना बहुत आसान नहीं रह जाता है। अधिगम अक्षम का बालक मुख्य रूप से देखा जाए तो चूँकि बौद्धिक रूप से तो कमज़ोर होता नहीं है, किसी एक एरिया में कमज़ोर होने के कारण उसका परफॉर्मेंस प्रभावित होता है, जबकि बौद्धिक स्तर उसका ज़्यादातर देखा जाता है तो एवरेज होता है या एवरेज से भी कभी-कभी ऊपर होता है। तो इसलिए ये बच्चे जो है सामान्य रूप से समान मतलब मुख्य धारा वाले विद्यालयों में या एक समान कक्षा में पढ़ाई करते हैं। लेकिन फिर भी अगर ये कहा जाए कि आकलन अगर वो कर पढ़ते हैं, सब कुछ ठीक है, तो इनको आकलन की क्या ज़रूरत है, इनको आकलन क्यों किया जाए? तो इनके आकलन करने के पीछे के जो कारण है समझने का प्रयास करें तो देखते हैं कि इसके द्वारा हम बालकों द्वारा सीखे गए कौशल और ज्ञान की अंतर्दृष्टि का पता लगाने के लिए करते हैं। अर्थात बालक का में कौन से कौशल उपलब्ध हैं या किस एरिया में वो बहुत परफेक्ट है, उसके ज्ञान की स्थिति क्या है इत्यादि के बारे में हम जानते हैं। क्योंकि बहुत सी स्थितियाँ ऐसी होती हैं कि बालक का जो वर्बली पर परफॉर्मेंस होता है तो वो थोड़ा सा पुअर हमें दिखाई देता है कि बालक जो है वो शो नहीं कर पाता। तो उसके लिए हम आकलन के आधार पे देख सकते हैं या जान सकते हैं कि उसकी आंतरिक स्थिति या उसके ज्ञान का लेवल क्या है, कितनी समझ है, बालकों में कितना सीखा, इसका पता लगाने के लिए कि बालक को जैसे टीचर क्लास में पढ़ा रहे हैं तो ये ज़रूरी हो जाता है कि बालक का परफॉर्मेंस या चीज़ हमारे द्वारा पढ़ाया गया चीज़ बालक को कितना समझ में आ रहा है इत्यादि को पता लगाने के लिए बीच बीच में छोटा मोटा टेस्ट वगैरह करते रहते हैं, छोटे मोटे प्रश्न करके जानने का प्रयास करते हैं कि जो चीज़ें बताई गई वो पढ़ पाए, समझ में आया या नहीं आया। तो इत्यादि के लिए पूर्ण ज्ञान का पता लगाने के लिए कि जैसे मान लीजिए बालक को क्या पढ़ाना है, कहाँ से शुरू करना है, क्या बताने की ज़रूरत है, इसको जानने के लिए भी आकलन की आवश्यकता होती है। बालकों की उसकी क्षमता अनुसार उपयुक्त कक्षा में प्रत्यास्थापित करने के लिए भी जो है हम बच्चों का आकलन करते हैं कि उसको किस कक्षा में रखा जाए, उसके लिए कौन सा क्लास उपयुक्त है। बालकों की विशिष्ट शैक्षणिक आवश्यकताओं का पता लगाने के लिए कि बालक की कौन सी क्लास के लिए उपयुक्त है, उसकी किस प्रकार की विशेष शिक्षा की ज़रूरत है, किस एरिया में वो मतलब पुअर परफॉर्म कर रहा है कि जिस एरिया को जो है कवर करने की ज़्यादा आवश्यकता है। उसके लिए शैक्षणिक रचना के लिए जो है आकलन आवश्यक होता है कि उसको किस प्रकार की शैक्षणिक व्यवस्था दी जाए और उसके लिए किस प्रकार का इन्वायरमेंट फॉर्म किया जाए, किस प्रकार के वातावरण की व्यवस्था की जाए या किस वातावरण में रखा जाए जिससे जो है वो अच्छे से उस वातावरण में रहते हुए सीखने में सक्षम हो सकता है। अब इस तरीके से समझें कि संक्षेप में आकलन के द्वारा न केवल बालक की कमियों का पता लगाया जा सकता है, बल्कि उसके धनात्मक कार्य क्षेत्रों को पहचान कर विभिन्न उपचारात्मक कार्यक्रमों का निर्माण भी किया जा सकता है। अब हम बात करते हैं आकलन के क्षेत्र, area of assessment. Area of assessment होता क्या है कि बालक को हम कौन-कौन से वो एरियाज हैं जिसके बारे में हम बालक के बारे में इंफॉर्मेशन लेंगे या उसके बारे में जानने का प्रयास करेंगे और जान करके बालक के बारे में फ्यूचर प्लान हम कर सकते हैं। तो अगले आकलन के एरिया के बारे में हम बात करें तो आकलन संज्ञानात्मक क्षमताओं एवं उपलब्ध क्षेत्रों का गहन एवं व्यापक अध्ययन करता है। अर्थात बालक के ज्ञान का लेवल और उसकी उपलब्धि क्षेत्र जो उस किसके किस एरिया में बहुत अच्छे से परफॉर्म कर रहा है इसके बारे में जानने का प्रयास करना है। उसका संज्ञानात्मक एरिया कैसा है, उसकी कैपेबिलिटी कितनी है, उसकी सक्षमता के बारे में जो है पता करते हैं। आकलन के द्वारा शिक्षक को बालक के आकृति स्थिरता, आकृति की दूरी, श्रव्य प्रत्यक्षीकरण इत्यादि क्षेत्रों का पता चलता है। अब अगर हम ये बात करें कि आकृति स्थिरता, फिगर कॉन्स्टेंसी, कि बालक को चूँकि जो अधिगम अक्षम बालक होते हैं वो बहुत से किसी चीज़ को जज नहीं कर पाते हैं, उनकी आकृति को आ, समझने में की स्थिति थोड़ी सी पुअर होती है या बहुत आसानी से उसको नहीं समझ पाते हैं। किसी आकृति की दूरी कितनी है आपस में, एक वस्तु के के बीच की दूरी की स्थिति क्या हो, क्या मतलब क्या स्थिति में है, इसका आकलन करना या वस्तु ऑडियो परसेप्शन कि क्या वर्ड बोला गया है वो थोड़ा सा समझने में की स्थिति इनकी पुअर हो सकती है। तो इसके आकलन के आधार पे जो है हम करते हैं कि उनके सुनने की, उनके देखने की, उनके कॉन्सेप्ट या वस्तु आकृति के बारे में उसकी निश्चितता की स्थिति जो है जानने का प्रयास किया जाता है। इसके अतिरिक्त बालक के भाषाई कौशलों, वो कौन सी भाषा को जानता है, पठन कौशल, उसके पढ़ने की स्थिति कैसी है, लेखन कौशल, वह क्लास में लिखता कैसे है, गणितीय कौशलों का भी आकलन किया जाता है कि उसका कैलकुलेशन वगैरह की स्थिति क्या है, गणित के जो क्वेश्चन वगैरह दिए जाते हैं कैसे सॉल्व करता है, क्या स्थिति है, उसके परफॉर्म कैसे हैं इत्यादि के बारे में अध्ययन किया जाता है।
इसके अतिरिक्त बालक के अधिगम तौर तरीकों की भी जानकारी को भावी कार्य योजना बनाने में मदद करती है। अगर हम बालक के बारे में कोई कार्य योजना बनाते हैं तो उसके बारे में आवश्यक हो जाता है कि बालक की स्थिति क्या है और वो किस तरीके से सीखना चाहता है, तो वो किस तरीके से सीखने की उसकी स्थिति है, उसका इंटरेस्ट कैसा है इत्यादि के बारे में जानना आवश्यक होता है। तो उसके इंटरेस्ट को भी जाना जाता है। आकलन के द्वारा न केवल बालक के विषय में व्यक्तिगत सूचना एकत्र की जाती है, बल्कि बालक के अधिगम वातावरण, भौतिक परिवेश जिसमें कि बालक को सिखाया जाना है का भी पता लगाया जा सकता है। क्योंकि बालक किस वातावरण में रहना पसंद करता है, कौन सी स्थिति में रखते हुए उसको आसानी से सिखाया जा सकता है, या किस एरिए में कौन सी स्थिति उसको ज़्यादा पसंद है इत्यादि के वातावरण के बारे में कि कहाँ उसको रखा जाए, कहाँ किस वातावरण में अपने आप को सूटेबिलिटी पाता है, किसके साथ रहना चाहता है, मतलब उसकी अनुकूलता को देख देखने का भी प्रयास करते हैं। तो इसमें हम उसकी अनुकूलता को भी देखते हैं कि कहाँ पे वह अपने आप को अनुकूलित ज़्यादा पाता है। आकलन बालक को उपलब्ध कराई जाने वाली विभिन्न सेवाएं जैसे स्पीच थेरेपी, ऑक्यूपेशनल थेरेपी इत्यादि की भी जानकारी देता है कि बालक जो है एक अधिगम अक्षम बालक का आकलन जो है हम इसमें भी करते हैं कि उसकी पर्टिकुलर कौन सा एरिया गड़बड़ है। ऐसा तो नहीं कि कुछ स्पीच थेरेपी देने की ज़रूरत है या ऑक्यूपेशनल थेरेपी देने की ज़रूरत है, मतलब उसको कौन सी सर्विस की आवश्यकता है, किस एरिया को कवर करने की आवश्यकता है, यह आकलन के द्वारा हमें पता लगता है कि स्पीच की, की ऑक्यूपेशनल की स्थिति क्या है। आकलन हेतु उपयुक्त तो आयु पर अच्छा ये भी माना जाता है। आकलन के बारे में तमाम ऐसी चर्चाएं रही हैं कि आकलन एक निश्चित एज के बाद ही किया जा सकता है, कि जैसे पहले कहा जाता था कि आकलन करने के लिए कम से कम बालक की आयु छः साल होनी चाहिए, लेकिन वर्तमान में इस अवधारणा को ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाता है। आज के परिदृश्य में शीघ्र पहचान, अर्ली आइडेंटिफिकेशन को बहुत महत्व दिया जा रहा है। कहते हैं कि जितनी शीघ्रता अर्थात कम आयु में बालक को पहचाना जाएगा, उतनी ही प्रभावी उपचारात्मक कार्यक्रम बनाया जा सकता है। अर्थात जितनी जल्दी हमको समस्या पता लगेगी कि बालक में उसकी कमियां पता लगेंगी कि क्या नहीं कर पा रहा है, कौन सा उसका पुअर एरिया है, कहाँ गड़बड़ी हो रही है, क्या परफॉर्म नहीं कर पा रहा है, तो जितने जल्दी हमको पता लगता है उसके आधार पे ही हम तुरंत उसके हिसाब से प्लान करते हैं। योजना बनाने में हमें अधिक से अधिक समय मिलता है। इसलिए ज़रूरी है कि बालक की समस्या को जल्द से जल्द जाना जाए, उसके आधार पे हम प्लान बना सकते हैं। पूर्व विद्यालय बालकों हेतु उपलब्ध आकलन के उपकरणों से इस आयु वर्ग हेतु उपयुक्त कौशलों का बालक के संदर्भ में जानकारी एकत्र की जा सकती है। इस संबंध में बालक के माता-पिता, उसके शिक्षक द्वारा किए जाने वाला अवलोकन एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, क्योंकि माँ-बाप किसी बालक के प्रथम गुरु माने जाते हैं। बालक सबसे ज़्यादा अपने माँ-बाप के ही सानिध्य में रहता है। बालक की अच्छाइयों को, उसकी कमियों को सबसे ज़्यादा अगर कोई अच्छे से बता सकता है या उसके बारे में अच्छे से प्रकाश डाल सकता है हर स्थिति का अवलोकन करते हुए, तो उसके पेरेंट्स हैं, माँ बाप हैं। तो आकलन में इनकी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। जैसे जैसे बालक स्कूल जाने की अवस्था में प्रवेश करता है, इसके आकलन के क्षेत्रों में भी विस्तार होता रहता है। क्योंकि जैसे जैसे बालक स्कूल की तरफ बढ़ता है तो उसका चूँकि दायरा क्षेत्रफल बढ़ता चला जाता है। अपनी अभी तक घर में रहा है तो जैसे घर में रहते हुए आस पड़ोस के बारे में जानता था, उतने एक लिमिटेशन वर्ड यूज़ करता था, उसकी एक्टिविटी ही एक लिमिट लिमिटेड रूप में प्रस्तुत होती थी। लेकिन जैसे जैसे वह विद्यालय की अवस्था में आता है, विद्यालय जाता है, तो उसका क्षेत्र भी उसी के हिसाब से बढ़ता चला जाता है। उसको तमाम सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं, अनेक नए नए लोगों से मिलना होता है। तो अब जैसे मान लीजिए कि डिसलेक्सिया के लिए जो है डिसलेक्सिया स्क्रीनिंग टेस्ट का प्रयोग किया जाता है कि अगर बालक डिसलेक्सिया से ग्रसित है तो उसके लिए जो है डिसलेक्सिया स्क्रीनिंग टेस्ट किया जाता है। अब अगर उसको मनोवैज्ञानिक क्रियाओं जैसे के लिए में प्रॉब्लम है या साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम दिख रही है तो उसके लिए हम मनोवैज्ञानिक क्रियाओं जैसे अवधान प्रत्यक्षीकरण स्मृति हेतु वुडकॉक जॉनसन टेस्ट इत्यादि किया जाता का प्रयोग किया जाता है। आकलन की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए आवश्यक है कि प्रत्येक समावेशी विद्यालय में आकलन हेतु एक स्पष्ट नीति बनाई जाए, जिसमें स्पष्ट रूप से यह क्लियर किया जाए कि किस क्षेत्र में आकलन की ज़रूरत है और कौन-कौन से प्रकार की समस्याएँ आती हैं, उसके आधार पर आकलन को बढ़ावा दिया जाए। अब हम बात करते हैं आकलन के प्रकार एवं उसके उपकरण के बारे में। अगर देखते हैं types and tools of assessment, कि असेसमेंट कितने प्रकार से किया जा सकता है, इसके कौन-कौन से टूल हैं जो मुख्य रूप से हमारे अधिगम अक्षम बालक पे प्रयोग किया जाता है। तो अधिगम बालकों का आकलन उनके उपचारात्मक शिक्षण का प्रथम चरण है। आकलन औपचारिक एवं अनौपचारिक दो रूपों में किया जा सकता है। एक ओर जहां औपचारिक आकलन के विभिन्न प्रदत्तों को परिमार्जित कर मानवीकृत परिणामों को उजागर करते हैं, वहीं दूसरी ओर अनौपचारिक आकलन विषय वस्तु एवं प्रदर्शन परफॉर्मेंस पर आधारित होता है। सामान्यतः औपचारिक आकलन हेतु मानक संदर्भित परीक्षण एनआरटी एवं कसौटी संदर्भित परीक्षण सीआरटी का प्रयोग किया जाता है। अर्थात इसमें कह सकते हैं कि हम मुख्य रूप से दो प्रकार के असेसमेंट टूल इस्तेमाल करते हैं। इसमें एक एनआरटी और दूसरा होता है सीआरटी। अब मानक संदर्भित परीक्षण की बात करते हैं तो मानक संदर्भित परीक्षण एक ऐसा परीक्षण होता है जो एक बालक की तुलना दूसरे बालक से करता है।
साथ ही साथ यह परीक्षण उस बालक की स्थिति अन्य की तुलना में स्थापित करता है कि जैसे कौन बड़ा है, कौन छोटा है, कौन फर्स्ट, कौन सेकंड इत्यादि को कैटेगराइज करता है। एक बालक को दूसरे बालक से अलग करता है कि यह किस एरिया में परफेक्ट है और कौन किस एरिया कौन परफेक्ट नहीं है या किसकी क्या पोजीशन है। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि ये एनआरटी अर्थात मानव संदर्भित परीक्षण के द्वारा हम बालक, एक बालक को दूसरे से तुलना करते हुए फर्स्ट और सेकंड इत्यादि को जो कैटेगराइज करते हैं, जैसे स्कूल वगैरह की जो परीक्षाएँ होती हैं उसके आधार पर हम डिसाइड करते हैं कौन फर्स्ट, कौन सेकंड, कौन पहला, कौन दूसरा, कौन तीसरा इत्यादि जैसे जो स्थानीकरण किए जाते हैं या उनके पोजीशन निश्चित किए जाते हैं, उसके लिए हम एनआरटी का प्रयोग करते हैं। उसे IQ test measuring height and weight जैसे जो टेस्ट किए जाते हैं इत्यादि में जो है हम एनआरटी का अर्थात मानव संदर्भित टूल का प्रयोग करते हैं। अब हम बात अगर करें कि सीआरटी का अर्थात कसौटी संदर्भित परीक्षण, तो सीआरटी का प्रारंभ कसौटी संदर्भित परीक्षण सीआरटी सीआरटी का प्रयोग बालक के वर्तमान स्तर का पता लगाने हेतु उसके द्वारा बालक की शक्तियों तथा कमियों का पता लगाया जा सकता है कि बालक किस एरिया में परफेक्ट है, उसका पर्टिकुलर एरिया चेक करते हैं कि एक एरिया में मतलब बालक का पर्टिकुलर ओवरऑल परफॉर्मेंस ना देखते हुए उसका देखते हैं कि किस एरिया कौन सा उसका स्ट्रांग सब्जेक्ट है, कौन से एरिया में परफॉर्मेंस उसका पुअर है इत्यादि को जानने का प्रयास किया जाता है इसके द्वारा। जैसे उदाहरण के लिए देखा जाए तो कि एक शिक्षक बालकों के तीन अंकों की गुणा के सवालों का आकलन करना है तो वह गुणा के विभिन्न तरीकों पर आधारित परीक्षणों का निर्माण कर यह पता लग सक, लगा सकता है कि बालक किस प्रकार की गलतियां कर रहा है, जिससे कि उसके लिए आगामी शैक्षणिक कार्यक्रम बनाया जा सके। अर्थात चूँकि जैसी उसकी समस्या है कि चूँकि और मान लीजिए चूँकि हमने गणित की बात की तो और भी सब्जेक्ट में वो परफेक्ट हो सकता है, लेकिन गणित के कैलकुलेशन या पर्टिकुलर कोई एक एरिया में समस्या आ रही है तो उसके आधार पे हम जानते हुए उसके समस्या समाधान के लिए प्रयास किया जा सकता है। जैसे टीचर में टेस्ट वगैरह जो टीचर क्लास में बार बार टेस्ट लेते रहते हैं, किसी एरिया को बार बार कवर करने की आवश्यकता जो उनको महसूस होती है, तो वो इसी सीआरटी के आधार पर या उनके द्वारा लिया गया टेस्ट सीआरटी कहला सकता है या कसौटी संदर्भित परीक्षण के अंतर्गत ही आता है कि जिसमें जो है बालक अपने क्लास में पढ़ाते समय, पढ़ाने के बाद अपना सब्जेक्ट वाइज, टॉपिक वाइज जहाँ ज़रूरत समझ में आता है वो बालक का आकलन मौखिक, लिखित इत्यादि रूप में लेता रहता है। संक्षेप में बालक की अधिगम अक्षमता के आकलन हेतु एनआरटी और सीआरटी दोनों प्रकार के परीक्षणों का प्रयोग किया जाता है। अधिगम अक्षम बालक के आकलन को उन तमाम एरियाओं का जिसमें हम आकलन करते हैं कि जैसे मान लीजिए एनआरटी सीआरटी तो उसके टाइप हैं कि जब उसके बालक की तुलनात्मक अध्ययन के लिए हमने एनआरटी यूज़ किया, उसके परफॉर्मेंस के आधार पे देखा कि कुछ एरिया में उसकी स्ट्रांगनेस कौन सा वीक पॉइंट है, कौन सा स्ट्रांग पॉइंट है, उसके लिए सीआरटी यूज़ किया।
तो अब हम आते हैं कि उसकी बौद्धिक मापन वगैरह अगर करने हैं कि उसका बौद्धिक लेवल कैसा है, क्या है, तो उसके लिए हम कौन सा उपकरण यूज करते हैं, कैसे करते हैं। तो बुद्धि मापन उपकरण का प्रयोग चिकित्सीय मनोवैज्ञानिक द्वारा किया जाता है, जिससे कि बालकों के संज्ञानात्मक के विभिन्न आयामों का पता लगाया जा सके। यह आयाम मौखिक अभिव्यक्ति, कार्यात्मक ज्ञान, अमूर्त तर्कशक्ति, दृश्य स्थानिक क्षमता, लघु स्मृति इत्यादि होते हैं। बुद्धिमापन के निम्नलिखित उपकरण प्रस्तुत किए गए हैं, जिसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं कि कौन-कौन सा उपकरण इन लोगों के बुद्धिमापन के लिए प्रयोग किया जाता है। तो जिसमें एक है स्टैनफोर्ड बिनेट इंटेलिजेंस टेस्ट। इस उपकरण का प्रयोग बालक की मानसिक आयु, बुद्धिलब्धि एवं संज्ञानात्मक क्षमताओं को मापने हेतु इसका प्रयोग किया जाता है। इस उपकरण का प्रयोग बुद्धि के चार क्षेत्रों मौखिक तार्किकता, मात्रात्मक तार्किकता, अमूर्त एवं दृश्य तार्किकता एवं लघु अवधि स्मृति को मापने में किया जाता है। अर्थात स्टैनफोर्ड बिनेट इंटेलिजेंस टेस्ट के द्वारा जो है हम बालक के बौद्धिक या उसकी मौखिक रूप से तार्किकता की क्या स्थिति है, तर्क वितर्क करने की स्थिति क्या है, किसी चीज़ के बारे में क्या विचार रखता है, उसकी स्मृति कैसी है इत्यादि के लिए हम स्टैनफोर्ड बिनेट इंटेलिजेंस टेस्ट का प्रयोग कर सकते हैं। उसके बाद आता है Wechsler intelligence scale for children. इस उपकरण का प्रयोग 6 से 16 वर्ष 11 माह तक के बालकों के संज्ञानात्मक स्तर के मापन हेतु किया जाता है। अर्थात बेसलर इंटेलिजेंस स्केल का प्रयोग जो है हम 6 से 16 साल 6 महीने के बच्चे के ऊपर किया जा सकता है, इसके संज्ञानात्मक स्थिति को जानने के लिए इसका प्रयोग किया जा सकता है। इस उपकरण के द्वारा मौखिक अभिव्यक्ति, प्रत्यक्षणात्मक तार्किकता, प्रक्रिया गति एवं कार्यात्मक स्मृति का मापन किया जा सकता है। ढाई साल से सात वर्ष के बालकों हेतु जो है, चूँकि ये तो छः से सोलह वर्ष तक के का मापन करता है, अगर हमें ढाई दो ढाई साल से सात वर्ष के बालक हेतु अगर टूल यूज करना है तो उसके लिए Wechsler pre school and primary scale of intellect intelligence, Wechsler pre school and primary scale of intelligence third का प्रयोग किया जा सकता है। इसके बाद आता है Raven's progressive matrix and coloured progressive matrix. Raven's progressive matrix का प्रयोग आठ वर्ष से लेकर प्रौढ़ावस्था तक के व्यक्तियों हेतु प्रयोग किया जाता है। वहीं कलर्ड प्रोग्रेसिव मैट्रिक्स का प्रयोग छः से ग्यारह वर्ष तक के बालकों हेतु किया जाता है।
अब जिसमें कि हम देख रहे हैं कि रॉबिन्स प्रोग्रेसिव मैट्रिक्स का प्रयोग, चूँकि हम लोग आठ से लेकर के प्रौढ़ावस्था तक प्रयोग के लिए करना है, तो उसके नीचे के बालकों के लिए क्या किया जा सकता है, तो उसके लिए हमें छोटे बच्चों के लिए जो है हम कलर्ड प्रोग्रेसिव मैट्रिक्स का प्रयोग कर सकते हैं, जो कि छः से ग्यारह वर्ष तक के बालकों हेतु उपयुक्त होता है। दोनों ही उपकरण बालकों के संज्ञानात्मक योग्यताओं के प्रत्यक्षीकरण स्तर का मापन करते हैं, क्योंकि दोनों उपकरण जो है हम संज्ञानात्मक योग्यताओं का उसकी कॉग्निटिव एबिलिटी के बारे में जानने के लिए प्रयोग कर सकते हैं। अगर उपलब्ध मापन के लिए हमें उपकरण यूज़ करना है तो कौन से उपकरण को यूज़ करेंगे और उसमें उसको कैसे जानेंगे, तो इसके लिए जो है उपलब्ध मापन के उपकरण एक छात्र की विशिष्ट क्षेत्रों जैसे पठन ग्राहिता, भाषाई प्रयोग, गणनाएँ, विज्ञान आदि में उपलब्धियों का आकलन करते हैं। कुछ प्रमुख एकांकी मापन उपकरण निम्न हैं या अनेक प्रकार के उपकरण होते हैं जिससे हम उपलब्धि मापन के लिए प्रयोग करते हैं, जैसे वाइड रेंज अचीवमेंट टेस्ट का प्रयोग कर सकते हैं, पीडॉडी इंडिविजुअल अचीवमेंट टेस्ट, इसका भी इस्तेमाल जो है उसके उपलब्धि मापन के लिए किया जा सकता है। डकी मैथ डायग्नोस्टिक टेस्ट का उपयोग किया जा सकता है। इसी प्रकार कुछ प्रमुख उपलब्ध मापन के उपकरण हैं। Test of basic skills, test of basic skills का उपयोग किया जा सकता है। स्टैनफोर्ड अचीवमेंट टेस्ट और Richmond test of basic skills का उपयोग जो है उपलब्ध मापन के लिए किया जा सकता है। उसी प्रकार नैदानिक परीक्षण के लिए जो है कौन-कौन से टूल हैं, कौन-कौन से टेस्ट प्रयोग किए जाते हैं, तो इसके लिए हम देखते हैं कि सभी प्रमुख नैदानिक परीक्षण छात्रों पर एकाकी रूप से लगाए जाते हैं। इन परीक्षणों का प्रमुख उद्देश्य छात्रों को शैक्षणिक कौशलों में विशिष्ट कठिनाइयों का पता लगाना होता है। कुछ प्रमुख नैदानिक परीक्षणों का विवरण निम्नलिखित है, जिसको या हम कह सकते हैं कि आगे हम उसको अनेक प्रकार के कुछ नैदानिक परीक्षणों का जो है हम चर्चा करते हैं, जिसमें मुख्य रूप से हम डिसलेक्सिया स्क्रीनिंग टेस्ट का प्रयोग कर सकते हैं। इस परीक्षण का मुख्य उद्देश्य डिसलेक्सिया स्क्रीनिंग टेस्ट, इस परीक्षण का मुख्य उद्देश्य डिसलेक्सिया से ग्रसित बालकों को चिन्हित करना है। यह परीक्षण प्री स्कूल एवं प्रौढ़ स्तर पर उपलब्ध है, अर्थात प्री स्कूल से लेकर के प्रौढ़ स्तर तक के बालकों के लिए डिसलेक्सिया स्क्रीनिंग टेस्ट का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद हम diagnostic test of learning disability का भी प्रयोग कर सकते हैं। इस परीक्षण का निर्माण S N D T university of Mumbai के विशेष शिक्षा विभाग के द्वारा किया गया, जिसमें मुख्य रूप से प्रोफेसर स्मृति स्वरूप, एवं डी मेहता द्वारा इसका निर्माण किया गया। इसका प्रयोग सात से ग्यारह वर्ष तक के अधिगम अक्षम बालकों को पहचानने में किया जा सकता है। इसी के साथ हम diagnostic test of reading disorder test का भी प्रयोग कर सकते हैं। Diagnostic test of reading disorder scale का निर्माण जो है S N D T university Mumbai के विशेष शिक्षा विभाग के द्वारा विकसित किया गया। दूसरा नैदानिक परीक्षण है। यह परीक्षण कक्षा अध्यापक को डिस्लेक्सिया से ग्रसित बालकों के स्क्रीनिंग करने हेतु मदद करता है। यह परीक्षण दो स्तर पर आठ से ग्यारह वर्ष तक के बालकों पर किया जा सकता है। प्रथम स्तर पर जो बालक इस परीक्षण पर खरे उतरते हैं, उन्हें दूसरे स्तर से गुजारा जाता है। इस परीक्षण के द्वारा पठन रीडिंग प्रक्रिया के विभिन्न उपकौशलों जैसे phonological processing, reading real and nonsense word, comprehension इत्यादि का आकलन किया जा सकता है। तो हमने देखा कि तमाम प्रकार के ऐसे जो टेस्ट हैं जिसके द्वारा हम उसकी उपलब्धि, उसकी नैदानिक, उसकी एबिलिटी इत्यादि के बारे में जानने के लिए हम अनेक प्रकार के टूल का यूज़ कर सकते हैं। ग्लैड वगैरह भी इसी की श्रेणी में आता है कि हम ग्लैड का भी प्रयोग लेटेस्ट ये है, चल रहा है कि Learning Disability के लिए मुख्य रूप से हम उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। तो चूँकि आज हमने देखा कि आकलन के लिए कौन-कौन से टूल यूज़ किए जा सकते हैं और कौन-कौन से एरिए को कवर करने की ज़रूरत है, उसके आधार पे जो है हमें उसकी सक्षमता और अक्षमता का पता चलता है और उसके आधार पे हमें प्लानिंग करने में, डिसीजन लेने में आसानी होती है। तो आप लोगों ने बहुत धैर्य से सुना और मुझे लगता है कि काफ़ी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। और इस मुख्य रूप से तो आकलन की इम्पोर्टेंस, चूँकि एक शिक्षक के लिए आकलन बहुत ज़रूरी है, कह सकते हैं कि उसका मूल आधार है आकलन की, जिसके द्वारा वह बालक के प्रोग्रेस के लिए आगे बढ़ सकता है इसका प्रयोग करते। तो हम ये कह सकते हैं कि आकलन बहुत महत्वपूर्ण है। इसके टूल्स जो हैं जो उसके आकलन करने में सहायता करते हैं, तो इसके बारे में हमें सही से जानना चाहिए, इसको गंभीरता से लेना चाहिए। पुनः हम लोग किसी ऐसे ही क्लास में दोबारा मुलाकात होगी। एक बार पुनः आप सभी को धन्यवाद। नमस्कार।